Welcome back friends, कैसे हो आप लोग। और आज के वीडियो में हम लोग OxfordCurrentEnglishTranslation के एक्सरसाइज 42 को सॉल्व करेंगे। ये आपके बुक में भी सॉल्व किया गया है, लेकिन अगर आप समझना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को कंटिन्यू देख सकते हैं। ठीक है, चलिए तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहला जो हमारा है वह है कि तुम संतुष्ट हो, ठीक है, क्योंकि तुम एक एसपी हो। तुम संतुष्ट हो क्योंकि तुम एक एसपी हो। देखिए यहां पर बहुत ही आसान है, सेंटेंस हमारे पास दो हैं। पहले हम एक सेंटेंस को बनाएंगे। यहां पर क्या कहा जा रहा है कि तुम संतुष्ट हो, तो सबसे पहली बात हम क्या लिखेंगे, you, you are satisfied. You are क्या हो जाएगा, सेटिस्फाइड। तो लिखेंगे सेटिस्फाइड, सेटिस्फाइड, ठीक है, यू आर सेटिस्फाइड। अब यहां पर कोमा लगा देंगे, because, because, because तुम एक क्या हो, एसपी हो। तो हम लिखेंगे यू आर, यहां पर एमपी, सॉरी एसपी नहीं एमपी है, तो हम लिखेंगे you, you are N MP, ठीक है, एमपी, एन लगा देंगे और यहां पर हम लोग फुल स्टॉप ही देंगे, ठीक है। चलिए अगला जो है वह कह रहा है कि मेरा बेटा एम ए है, तो पहले ये बनाएंगे, लिखेंगे my, my son is an M A, ठीक है जी। उसके बाद एंड आई, ठीक है, देखिए and I am a, I am a B A, मेरा बेटा क्या है, एम ए है और मैं बी ए हूं, ठीक है, कोमा लगा देंगे यहां पर। येट, फिर भी, येट मतलब क्या होता है, फिर भी हम लोग प्रसन्न हैं, फिर भी हम लोग क्या है, प्रसन्न है, तो लिखेंगे वी आर हैप्पी। समझ में आ रहा है? कहीं पर भी थोड़ी सी थोड़ी छोटी छोटी चीजें भी अगर आपको समझ में नहीं आती है तो कमेंट बॉक्स में जाके पूछिए, हम आपको जरूर जो है रिप्लाई करेंगे, ठीक है। चलिए अगला हम लोग देखते हैं, अगला हमारा क्या है, अगला है हमारा कि क्या भारत का सोना विश्व में प्रसिद्ध नहीं है, क्या भारत का सोना विश्व में प्रसिद्ध नहीं है, तो लिखेंगे इज, इज द, यहां पर हम क्यों द लगा रहे हैं क्योंकि ये स्पेसिफाई कर दिया है कि भारत का सोना, तो लिखेंगे is the gold, is the gold of India, is the gold of India not, not, not यहां पर famous, famous, not famous in in the world, in the world, ठीक है जी, क्वेश्चन मार्क लगाएंगे क्योंकि ये एक इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। चलिए अगला है हमारा, क्या गरीब लोग बेसहारा, बेसहारा नहीं है? क्या गरीब लोग बेसहारा नहीं है? क्या लिखेंगे? आर द पुअर, क्योंकि गरीब लोग का हम द पुअर ही लिखते हैं। Are the poor not helpless, not helpless, ठीक है जी। अगला देखते हैं, अगला क्या है। अगला जो हमारा है वह है गरीब लोग क्यों बेसहारा रहेंगे। यहां पर अब देखिए रहेंगे का यूज किया गया है, ठीक है। तो हम यहां पर लिखेंगे व्हाई, व्हाई क्योंकि यहां पर देखिए क्यों लगा हुआ है, लिखेंगे व्हाई विल, विल हमने क्यों लगाया क्योंकि यहां पर गागेगी का यूज हुआ है। लिखेंगे why will the poor, will the poor be helpless, be helpless, ठीक है, H E L P L E double S, helpless, question mark लगा देंगे। अगला है हमारा कालिदास संस्कृत के सबसे महान कवि थे। कालिदास संस्कृत के सबसे महान कवि थे, तो हम लिखेंगे Kalidas, Kalidas was the greatest, greatest poet of Sanskrit, poet of Sanskrit, Sanskrit, ठीक है जी, फुल स्टॉप लगाएंगे। क्या कह रहा है? कालिदास संस्कृत के सबसे महान कवि थे, तो Kalidas was the greatest poet of Sanskrit. हमने ऑफ का बताया था आपको, फर्स्ट में हम द का प्रयोग करते हैं। आगे बढ़ते हैं नंबर सेवन, वे बहुत विद्वान थे, ठीक है। तो हम चलिए इसको पहले बनाते हैं। क्या लिखेंगे? He was a great, great scholar, S C H O L O R, L O A R होगा, S C H O L A R, ठीक है। क्या कह रहा है? He was a great scholar, वे बहुत विद्वान थे, ठीक है, कोमा लगा देंगे। परंतु का क्या इंग्लिश में हो जाएगा? बट। शुरू में वे बहुत मूर्ख थे, शुरू में वे बहुत मूर्ख थे, तो शुरू में क्या हो जाएगा? The beginning, the beginning, B E G I N I N G, double N लिख देंगे यहाँ पर हम। ये आप ग्रामर में पढ़ते हैं कि कहाँ पर हम डबल एन लगाते हैं, कहाँ पर आई जो भी है आई एन जी लगाते हैं। ये सब चीज़ें आप आगे पढ़ेंगे ग्रामर अगर हम आपको शुरू करेंगे जल्दी। ही वॉज क्या हो जाएगा? वे बहुत मूर्ख थे, तो ही वॉज फुलिश लिख देंगे यहाँ पर हम, वेरी फुलिश भी लिख सकते हैं, नो प्रॉब्लम। यहाँ पर he was very very foolish, foolish, ठीक है। चलिए आगे हम देखते हैं आगे हमारा क्या है। अगला जो है गंगा, हिमालय, सूर्य, चांद, तारे इत्यादि भगवान की महान कलाकृतियां हैं। तो हम लिखेंगे गंगा जो कि खास है, तो हम लिखेंगे the Gangas, G A N G E S, Gangas. उसके बाद the Himalaya, H I M Himalayas, L A Y S, Y A S होगा शायद, वाई ए एस हिमालयाज। फिर कोमा लिखेंगे the sun, the sorry the sun, ठीक है। अगला हो जाएगा द मून, द मून। उसके बाद स्टार्स, ठीक है। स्टार्स में हम जो है द नहीं लगाएंगे क्योंकि स्टार्स कई होते हैं तो इसमें अलग-अलग तरीके के हो सकते हैं। उसके बाद क्या है, E T C, E T C इत्यादि है तो ई टी सी हो जाएगा। भगवान की महान कलाकृतियां है। अब यहाँ पर आप लोगों को ध्यान से देखना है क्या कहा जा रहा है, भगवान की महान कलाकृतियां है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे ई टी सी लिख दिए, ये हमारा पूरा सब्जेक्ट हो गया। लिखेंगे are, are great, G R E A T, great artistic, तो हम लिखेंगे A R T I S T I C, artistic creation, C R E A T I O N S, creations of God, ठीक है जी। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से हम लोग इसे बनाएंगे, ठीक है। The Gangas, the Himalayas, the sun, the moon, stars E T C are great artistic creations of God. आगे बढ़ते हैं। ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है। क्या कहा जा रहा है? ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है। तो यहाँ पर हम सिंपल लिखेंगे honesty, H O N E S T Y, honesty is the best policy, best policy, ठीक है जी, फुल स्टॉप लगा देंगे। अगला है क्या आप ईमानदार नहीं हैं, तो लिखेंगे are you not honest, are you not honest, question mark लगा देंगे। अगला है हमारा 11 नंबर में, मैं ईमानदार आदमी हूं, लिखेंगे I am honest, I am honest person आप लिख सकते हो, ठीक है, या फिर मैन भी लिख सकते हो, मैं पर्सन लिखूंगा। I am honest person and हमेशा ईमानदार रहूंगा, तो हम लिखेंगे ऑलवेज Y S always be honest, ठीक है जी। तो ये आप सब्जेक्ट आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से होता है। तो इसके sorry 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 that is problem, यहाँ पर हम सेल का यूज हमें करना पड़ेगा क्योंकि आई लगा हुआ है, ठीक है। विल भी लगा सकते हैं, मैंने कई बार आपको बताया भी, लेकिन कई लोगों को समझ में नहीं आती, तो इसलिए हम लोग ये आपको लगा के दिखा रहे हैं, ठीक है। ये कैसे लगेगा आप लोगों को मैं कमेंट में पिन कर दूंगा, देख लीजिएगा। चलिए तो हम आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा क्या है कि इस नदी का पानी, क्या करा है, इस नदी का पानी साफ है। तो लिखेंगे the water of the water of this river, the water of this river is clean, C L E A N, clean. ये हमारा जो है, मैं क्लीन को सही कर देता हूँ, ठीक है जी, क्लीन। अगला है हमारा पानी हम लोगों के लिए आवश्यक है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे water, water is essential for us या फिर यूजफुल फॉर अस, ठीक है। तो लिखेंगे essential, T I A L, sorry T I A L, essential for us, ठीक है जी। Water is essential for us. Any problem comment box में बताइए। अगला है क्या आप एम ए हैं, तो लिखेंगे आर यू एन आप लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। अगला है हमारा तब आप एक पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, तब आप एक पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, तो तब का क्या हो जाएगा इंग्लिश आपको पता होना चाहिए, देन होता है तब का। आप एक पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, आप बना दीजिए, देखिए सिंपल सा है। उसके बाद क्या लिखेंगे, you are an educated person, E D U C A T E D, educated person, ठीक है जी, पर्सन। आगे जो हम बढ़ेंगे, अगला हमारा है वह है आप एक बी डी ओ अवश्य बनेंगे, लिखेंगे यू यू, अब इसके बाद हम इसमें सेल यूज कर लेंगे, you shall be a B D O, B D O, ठीक है जी, you shall be a B D O. आगे हम बढ़ें तो अगला जो हमारा है वह है मैं जो हूँ वही रहूँगा, मैं जो हूँ वही रहूँगा, तो हम लिखेंगे, इधर से हम बनाएंगे, लिखेंगे आई शैल बी, जो मैं हूँ, आई शैल बी, I shall be, जो मैं हूँ वही, सॉरी जो मैं हूँ वही रहूँगा कहा जा रहा है, तो हम इसको उल्टा बनाते हैं, ठीक है। आई शैल बी वही रहूँगा, मैं वही रहूँगा, I am जो मैं हूँ, ठीक है। हम लिखेंगे व्हाट I am, जो मैं हूँ, तो यहाँ पर हम व्हाट का यूज कर लेंगे, लिखेंगे व्हाट I am. ऐसे भी आप लिख सकते हो या फिर ऐसे भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए I shall be what I am, मैं जो हूँ वही रहूँगा। अगला देखिए, अगला क्या है हमारा, अगला है तुम कैसे तेज नहीं हो, लिखेंगे how, how are you, are you not intelligent, intelligent, question mark यहाँ पर लगेगा। अगला है क्या आप यूरोपियन नहीं हैं, लिखेंगे are you not European, E U R O P E A N, European, question mark का यूज कर लेंगे यहाँ पर, ये आपके लिए बेटर रहेगा। चलिए ये ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। अगला जो है हमारा ट्वेंटी नंबर में, यहाँ पर आप अगर ध्यान से देखें तो यहाँ पर हमारा ट्वेंटी नंबर है कि नहीं मैं भारतीय हूँ और भारतीय रहूँगा। नहीं, नहीं का इंग्लिश क्या हो जाएगा, no I am Indian, I am an Indian, an Indian, Indian and और शैल बी या फिर आई शैल बी इंडियन, आप डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी आप लिख सकते हैं शैल बी इंडियन, इंडियन, या फिर यहीं पर मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर आप ऐसे भी लिख सकते हैं आई शैल बी इंडियन, ठीक है जी। तो यहाँ से आप दोनों तरीके से लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगला है क्या होली तुम्हारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है, क्या कहा जा रहा है, क्या होली तुम्हारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है, तो लिखेंगे is Holi, is Holi not important, not important, important, T A N T, important for you, तुम्हारे लिए, फॉर यू, क्वेश्चन मार्क, क्या होली तुम्हारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है। अगला है हमारा आज चांद उदास है, क्या कहा जा रहा है, आज चांद उदास है क्योंकि तुम उदास हो। क्या कहा जा रहा है जी, क्या आज चांद उदास है क्योंकि तुम उदास हो, ठीक है जी। तो लिखेंगे टुडे, टुडे मतलब आज, today the moon, the moon is sad, या फिर आप किसी लड़के का भी यहाँ पर नाम लिख सकते हैं, मून इज सैड बिकॉज, क्योंकि, बिकॉज because you are sad, क्योंकि तुम उदास हो, यू आर सैड। ये किसी को इम्प्रेस करने के लिए हम बोल सकते हैं। अगला है क्या कलम अच्छी नहीं है, लिखेंगे is the pen, the pen not good, is the pen not good, question mark का यहाँ पर हम यूज करेंगे, is the pen not good. ठीक है जी। अगला देखें तो अगला है हमारा क्या लड़के बुरे नहीं हैं, क्या लड़के बुरे नहीं हैं, लिखेंगे are the boys, are the boys not bad, not bad, question mark लगा देंगे। अगला है हमारा क्या तबला, गिटार, हारमोनियम और रेडियो बिहार में प्रसिद्ध नहीं है, तो ये आपको ध्यान से लिखना है। देखिए लिखेंगे आर, क्योंकि एक से अधिक, अ, इंस्ट्रूमेंट का बात हो रहा है और इंस्ट्रूमेंट जो भी हो उसके पहले हम द का प्रयोग करेंगे। लिखेंगे are the tabla, T A B L A, guitar, the guitar, G U I T A R, guitar, harmonium, the harmonium, sorry यहाँ पर हम कैपिटल का यूज नहीं करेंगे, H A R M O N I U M होता है, यहाँ पर हम एच लिखेंगे, हारमोनियम एंड रेडियो, तो यहाँ पर भी हम लिखेंगे the radio, R A D I O, radio. ठीक है जी। अब क्या करें, बिहार में प्रसिद्ध नहीं है तो लिखेंगे not famous, famous, F O F A होता है, F A M O U S, famous in Bihar, in Bihar. ठीक है जी। तो देखिए जब भी आप एडवांस एक्सरसाइज बनाते हैं तो आपको ऐसे ही बड़े-बड़े जो सेंटेंसेज है वो देखने को मिलता है। आगे बढ़ते हैं। अगला है हमारा 26 नंबर में कि क्या आप आईएएस नहीं बनेंगे, क्या आप आईएएस नहीं बनेंगे, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, will you, will you, will you not be N लिख सकते हैं आप, I A S, I A S, ये ऊपर वाला नहीं है, ठीक है जी, आई ए एस, उसके बाद आप क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। ये देखिए ध्यान में आप लोगों को रखना है। चलिए तो हम आगे बढ़ते हैं। अगला है हमारा क्या चाय मीठी है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे is the tea hot, is the tea hot, मीठा है, सॉरी मीठा है, तो हम यहाँ पर जो है, अ, स्वीट लिखेंगे, स्वीट, ये हो जाएगा एस क्वेश्चन मार्क। अगला देखिए, अगला हमारा क्या है, अगला है हमारा कि लड़के क्यों तैयार नहीं है, तो लिखेंगे why, why are the boys, boys not ready, क्वेश्चन मार्क ठीक है, चलिए अगला हम देखते हैं। अगला है क्या पुस्तक अच्छी नहीं है, लिखेंगे क्या पुस्तक अच्छी नहीं है, तो इसका लिखेंगे is the book, the book not good, not good. चलिए क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। इस तरीके से जो अगला है हमारा वो है कि राम, सॉरी, क्या रामायण के राम दयालु नहीं थे, क्या रामायण के राम दयालु नहीं थे, तो हम लिखेंगे was the Ram of, the Ram of Ramayana, of यहाँ पर द लगेगा क्योंकि ये एक एपिक है, तो लिखेंगे the Ramayana, R A M A Y A N A, या फिर रामायण लिख सकते हैं, नॉट काइंड, क्वेश्चन मार्क। ठीक है जी, आगे हम बढ़ते हैं। अगला जो हमारा है थर्टी वन नंबर में, वो है हमारा कि क्या यह एक रुपये का नोट है, लिखेंगे इज दिस, इज दिस, क्या यह ए एक one rupee note, one rupee तो हो जाएगा R U P double E rupee note, means क्या यह एक रुपये का नोट है, is this a one rupee note, क्या यह एक एक रुपये का नोट है। आगे बढ़ते हैं। अगला है सीता की सुंदरता वर्णन से परे है, तो लिखेंगे द ब्यूटी ऑफ सीता। ठीक है, the beauty, beauty of Sita, the beauty of Sita is, क्योंकि ये सिंगुलर में है तो हम लिखेंगे इज बियॉन्ड, बियॉन्ड डिस्क्रिप्शन. ठीक है, वर्णन मतलब वही होता है description, D E S C R I P T I O N, description. देखिए तो यहाँ पर हमारा जो ये एक्सरसाइज है वो ख़त्म होता है। देखिए वैसे तो बनाया हुआ है लेकिन समझने के लिए आप इसे देख सकते हैं। आई होप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और राइटिंग पे ध्यान मत दीजिएगा, आजकल हम ऐसे ही लिख लेते हैं। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।